स्वेले दोस्तों कैसे हूँ आप सब अगेन तुम्हारे भाई पास काफ़ें इंट्रस्टिंग अपडेट्स हैं तो स्टार्ट करते हैं ग्रैविटी से सो हसल सीजन 3 के कंटेस्टेंट केड़न शर्मा कले के स्टोरी शेयर करते हैं जिसके अंदर वो लिखते हैं आम वे अब यहां पर साफ साफ ग्रैविटी ने शॉट्स लिए हैं केड़न शर्मा के उपर और इसके उपर आपकी क्या राया है मुझे नीचे कॉमेंट्स में लिखे बताएगा आगे बाट्स पहले मैं आपको बता दू मेरा पुरान चैनल दराइप टॉक्शो किसी वज़े से प्रेट हो चुका है तो जितने लव और सपोर्ट आपने उस चैनल पर दिखाया था इस नया चैनल पर दिखाईएगा प्रीश चैनल को सब्सक्राइब करके बैल अकन प्रस कर दीजेगा क्योंकि ही पॉप से डेली अप्डेट्स आपको इस चैनल के अंदर मिलती रहती है अप्रेट आ रही है इकका की साइट से इकका ने अपनी एलबम ओलजियार से कुछ कॉलैप्स रिवील कर दी है ऐल्बम के अंदर हम लोग को एक्क्स कर रहां हो चालगा कोलैब ट्रैक्स देखने को मिलेगा साथी इकका एक्स बाश्या एक्स दिलजी दोसान के भी कॉलैब प्रैक्स देखने को मिलेंगे तो इन में से आप सब जादे किसके लिए एक्साइड हो यह मुझे नीचे कॉमेंट्स में लिखे बिताएगा सो नेक्स अपडेड एमसी स्टैन के साइड से सो एमसी स्टैन का जी क्यू इंडिया के साथ एक इंटर्व्य आउट हुआ है जिसके अंदर एमसी स्टैन एमीवे के साथ की बीफ को लेके कुछ ऐसा बोलते है एमीवे डिट सम्थिंग आइड नॉट लाइक और भी काफे कुछ बोला है अगर आप चाहो तो इसको पॉस करके पढ़ सकते हो साथी हनी पाजी की बीट में होमी दिली वाला का एक निया सौंग आने वाला है जिसका नाम होगा मै कमीना एड इसी को शेयर करते हुए हनी पाजी लिखते हैं होमी दिली वाला ने कमाल की है मेरी बीट पे सीधे मौथ का भी Lifted के साथ एक निया इंटर्विव आया है जिसके अंदर वो अपनी एल्बम के बारे में बात करते हैं So many exciting announcements are lined up in 2024 for us as well as our fans We are going to continue work on our next album for sure and सीधे मौथ is not stopping So अभी गले से वीडियो के अंदर इतना ही